So hello friends, एक बाँ फिर से स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube चैनल Film Me Forever पर अब दोस्तों पिछले दो दिनों से पूरे के पूरे सोसल मीडिया पर न्यूस चल रही है कि Tiger 3 मूवी पोश्ट पॉन होने वाली है, अब Tiger 3 मूवी 10 नॉम्बर को नहीं आएगी Tiger 3 के मेकर्स ने फैंसला किया है कि इस मूवी को अब हम Eats 2024 में रिलीस करेंगे अब दोस्तों उन्होंने इसकी कुछ रीजन से भी बताई है और साथ में ये भी बताई है कि इस मूवी को पोश्ट पॉन क्यों किया जा रहा है फिलाल दोस्तों मैं बता दूँ ये जितनी भी न्यूज पोश्ट पॉन की निगल कर आ रही है वो सारी की सारी फेक है, सारी की सारी हुमर्स है अब एक बात और किलियर कर दूँ कि ये न्यूज कौन फैल आ रहा है ये news दोस्तों वो फैल आ रहे हैं जो WireF Spy University से नफरत करते हैं जो सलमान खान से और साथ में Tiger 3 franchise से नफरत करते हैं अब दो no doubt उस्तों उन्होंने reason भी दी है और उन्होंने reason क्या दी है कि जो गदर्टू movie अभी 500 करोड के क्लम में शामिल हो गई है तो वहाँ पर लोगों ने भर पास की सलार मूवी में लोग भर भर के जाएंगे उसके बाद दोस्तों विजय खालापत्री की लियो देखने जाएंगे तो जब नवंबर में टाइगर 3 मूवी आएगी तो लोगों के पास पैसा ही नहीं बचेगा उस मूवी को देखने के लिए मुझे ये बताईए कि ऐसा कुछ भी नहीं होता है ये सब हेटर्स बिना फाल्तू के सर पैर की बात करते हैं जिनके पास कुछ भी काम नहीं होता है वही टाइगर 3 मूवी के पोश्टपॉन होने की बात कर रहे हैं अब दोस्तों बता देख 15 अगस्त के दिन सभी को उम्मीद थी कि सोबह से लेकर शाम अगस्त के दिन भी कुछ भी देखने को नहीं मिलेगा अब सभी को उम्मीद है कि जवान मूवी के साथ जो इसका ट्रीजर आने वाला है वो कंफर्म आएगा की नहीं आएगा तो दोस्तों अभी फिलाल लेटिश्ट न्यूज ने निकल कर आ रही है कि 28 अगस्त से जिया द सितंबर को अभी वही निउस बनी हुई है कि 7 सितंबर को जवान मूवी के रिलीज के साथ हमें टाइगर 3 मूवी का फर्ष्ट कंटेंट कुछ न को जरूर दिखाई देगा चाहे वो टाइगर 3 मूवी का टीजर हो चाहे वो मोसन ग्लिम्स हो चाहे वो मोसन पोश्टर हो प साथ ही मूवीस से जुड़ी हर छोटी वीडियो अपडेट के लिए सब्सक्राइब करके रखिए आपके अपनी यूटूब चैनल तिल्मी फॉराइवर को